अगर आपके पास Poco X5, X5 Pro, कोई भी फोन है, तो यहाँ पे आप data warning को या data limit को कैसे remove कर सकते हो, कैसे turn off कर सकते हो phone से, तो आपको यहाँ पे security का option देखने को मिल जाएगा, आप click कर लेंगे, scroll करेंगे, data usage का option है, click कर लेंगे, अब यहाँ पे देख सकते हैं, sim 1 में मैंने data limit ल करनी है, तो आप इस पे क्लिक करके warning को lock screen से remove कर सकते हैं, या फिर आप इस पे क्लिक करेंगे, data plan पे, data plan पे जाके आप यहाँ पे warning के level को बंद कर देंगे, ठीक है, जैसे कि 80% पे आपको warning मिल तो आप इस पे क्लिक करके ok कर देंगे, तो warning का level आप increase या ऐसे करके decrease कर लेंग देख लेंगे अपने recording, और अगर आपको यहाँ पे data limit हटाना है, तो आप यहाँ पे इसको बंद कर लेंगे, और back कर लेंगे, data limit आप देख सकते हैं, हट चुका है, जियो का, इसी type से sim 2 का पी आप remove कर सकते हैं, चले मिलते हैं आपको एक next वीडियो में, तब तक के लिए आपको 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 आपक झाल झाल